इस्राइल पर इरान और हिजगुला की तरफ से अभी तक के सबसे बड़े हमले का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है दरसल अमेरिकी अखबार दन्यू यॉयॉक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया था कि इरान इस्राइल पर 15 अगस्ट 2024 तक जवाबी हमला कर सकता है लेकिन इस सब के बीच इस्राइल के उत्री बॉर्डर पर हिजगुला ने कोहराम मचा रखा है और अब ऐसा लग रहा है कि इस्राइल के उपर इरान और हिजगुला की तरफ से डबल अटैक होने जा रहा है दरसल इस्राइली सेना को इस बात की पुखता जानकारी मिल चुकी है कि हिजबुला की राडवान फोर्स उत्री इसराइल पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है IDF का कहना है कि राडवान फोर्स के पास उत्तर में खुस कर सेटिलमेंट्स में अपना जंडा लहराने और उस इलाके को आग के हवाले करने की ताकत है और ऐसे में हिजबुला को किसी भी सूरत में हलके में नहीं लिया जाना चाहिए लेकिन इसराइल पर कोई बड़ा हमला करने से पहले हिजबुला हर सेकंड में उत्री इसराइल को अपने हमलों से दहला रहा है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने हर एक मिनट में उत्री इसराइल पर छे बड़े हमले किये हैं जिस से इसराइल दहला हुआ है हिजबुला का कहना है कि ग्यातौन में बने नए 146 वी डिवीजन के हेड़क्वाटर को ग्रेड रॉकेट के इस साल वो से उड़ा दिया गया हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने 12 अगस्त 2024 की सुभा इस हमले के बाद मेतुला सेटलमेंट में कई राउंड रॉकेट और गोला बारूद दागा है और इस हमले के कुछ घंटों बाद सुमाका मिलिटरी साइट पर गोला बारूद से हमला किया गया और शाम होते होते करीब 7 बज कर 15 मिनट पर हिजबुला ने हनीता मिलिटरी साइट के करीब इसराइली सैनिकों के ऊपर बड़ा हमला कर दिया हिजबुला के मुताबिक इस दौरान अल-ालम मिलिटरी साइट पर भी हमला किया गया है और अल-मलिक्या साइट पर तो सीधे रॉकेट हमला किया गया जिस से आईडियफ को भारी नुकसान हुआ है वह हिजबुला के इन हमलों के बीच इसराइली सेना के चीफ अव स्टाफ लेफटिन एन जनरल हैर्जी हलेवी ने आईडियफ की एक बड़ी बैठक की है जिसमें उन्होंने कई मोर्चों से युद्ध की योजना को मनजूरी दे दी है हलेवी का कहना है कि हम उचस्तर पर युद्ध के लिए तैयार है बड़ी बात ये है कि इस मीटिंग में आईडियफ के डिप्टी चीफ, इंटेलिजन्स हेड, ओपरेशन के डिरेक्टर्स, उत्री कमांड के मुखिया और एरफोर्स के हेड ने हिस्सा लिया था आपको बता दे कि इस मीटिंग के पीछे एक बड़ा कारण है वो ये कि 12 अगस 2024 को अमेरिकी फॉक्स न्यूज ने अपनी एक खबर में कहा कि इसराइल पर अगले 24 घंटों में इरान और हिजबुला की तरफ से हमला हो सकता है जिसके मद्दे नजर आईडियफ ने ये मीटिंग बुलाई थी इसको लेकर इसराइल के रक्षा मंत्री यौग गिलन्ट का कहना है कि हम सतरक्ता और तैयारी के दौर में हैं तहरान और बेरूट से खत्रा हकीकत में कभी भी बदल सकता है और सभी को इसके बारे में तैयार रहने के लिए बताना जरूरी है और सतर्पता का मतलब ये नहीं कि हम खौफ और देहशत में हैं वहाई इस सब के बीच इरान के ऊपर इंटरनाशनल प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने सईयुक्त रूप से एक बयान जारी करके इरान को चेतावनी दी है कि वो इसराइल पर हम लान ना करे जिससे पूरा इलाका एक बड़े युद की चपेट में आ सकता है तीनों देशों ने अपने बयान में कहा कि हम गंभीरता से इस शेत्र में बड़े हुए तनाव को लेकर चिंतित हैं और तनाव कम करने और इलाके में इस थिरता को लेकर अपनी प्रतिबद्धता पर एक जुठ हैं इस परिपेक्ष में और विशेश कर हम इरान और उसके सहयोगियों से कहते हैं कि वो हमला करने से बचें जिस से इलाके में और ज्यादा तनाव ना भड़के और गाजा में युद्विराम के मौके और इसराइली बंदगों की रिहाई की बाच्चीत लडखाडा ना जाए आपको बता दे कि बिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने कहा कि अगर इरान ने इसराइल पर हमला किया तो वो अपने क्रत्यों और शांती और स्थिर्ता को खत्म करने की जिम्मेदारी लेगा हाला कि इतना सब होने के बावजूद इरान के विदेश मंत्री अली बागेदी कानी ने चीन के विदेश मंत्री वैंग यी से साफ कह दिया है कि इरान के पास उप्युक्त जवाब देने और रोकने का अधिकार है आपको बता दे कि इरान से बढ़ते खत्रों को देखते हुए इसराइल काफी चोकन ना हो चुका है और इरानी अटैक को लेकर अमेरिकी अधिकारियों ने भी कहा है कि इरान की तरफ से इस हफते हमला हो सकता है इसको लेकर अमेरिकी राश्रपती भवन के प्रवक्ता जॉन किर्वी का कहना है कि हमारी चिंता साजह है और हम अपने इसराइली समकक्ष को बताना चाहते हैं कि ये इस हफ़ते हो सकता है आपको बतादे कि जॉन किर्भी ने साफ कह दिया है कि अमेरिकी इरानी हमले के लिए पूरी तरहा से तयार है किर्भी के मताबिक हालिया दिनों में अमेरिका ने मिडलिस्ट में अपनी मौजूदगी को और ज्यादा बढ़ाया है और ये मौजूदगी 13 से 14 अपरेल 2024 को हुई इसराइल पर हमले से 20 ज्यादा है अमेरिका का कहना है कि हम इसराइल के उपर दोबारा अपरेल जैसा हमला देखना नहीं चाहते हैं लेकिन अगर ये होता है तो अमेरिका इसराइल की रक्षा करेगा का क्योड़को जो वाज़गको ये उपस् wakingा इसराइल और जार वाज़गगो से कि अईसो कि आपे वंपोसिए वह् promptयान को नारो हो याँ कि वेना को जोडिएार घ्री को अँआरियु deposit वेंगा माँती है प्रप्रूब एड़ प्रप्रूबूबू झाल